Hello dosto, आप सबका फिर से एक बार एक नए वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज हम t-bact ointment के बारे में full जानकारी बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इस t-bact ointment का बेनिफिट और यूज किस बीमारी में किया जाता है और इस t-bact ointment को कैसे लगाया जाता है और इसको लगाने से क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, तो दोस्तों ये सब जानकारी इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के साथ शुरू से अंत तक बने रहिए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही मेडिकल से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं और आगे भी लाते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। Hello dosto, मैं dr anup kumar और आप देख रहे हैं डॉक्टर मेडिसिन नॉलेज चैनल। तो दोस्तों, इस t-bact ointment का निर्माण GSK pharma company बनाती है। यह बहुत बढ़िया और ब्रांड जानी मानी ऑइंटमेंट है और इस ऑइंटमेंट का MRP 147 रुपये है। कृपया ध्यान दीजिए, इसके प्राइस में उतार चढ़ाव हो सकते हैं और यह 5 ग्राम के पैक में आती है। अब हम इस t-bact ointment के कॉम्पोजिशन पे नज़र डालते हैं। तो दोस्तों, इसका कॉम्पोजिशन है mupirocin 2% है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस t-bact ointment के यूज के बारे में। तो दोस्तों, इस t-bact ointment का यूज अनेक प्रकार के बीमारियों को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। दोस्तों, t-bact ointment एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका यूज कुछ त्वचा में संक्रमण जैसे कि इंपेटिगो, लाली घाव, फोड़े फुंसी, बाल तोड़ और बार बार होने वाले घाव फोड़े फुंसी को ठीक करने के लिए इस t-bact ointment का यूज किया जाता है। यह कुछ शरीर के बैक्टीरिया और संक्रमण को मारता है। यह आपके लक्षणों को बेहतरीन बनाने और ख़ास इन्फेक्शन को ठीक करने में मदद करता है। अगर किसी को स्किन में इन्फेक्शन है तो उसमें इसका यूज किया जाता है। और साथ में दोस्तों, किसी को किसी प्रकार का ऑपरेशन हुआ है या किसी प्रकार के कटे फीटे हैं और उसमें टाका लगा हुआ है तो उसे ठीक करने के लिए इस t-bact ointment का यूज किया जाता है, क्योंकि वो टाका जल्दी से सूख जाएगा। और साथ में किसी को प्राइवेट पार्ट में खुजली के वजह से घाव फोड़े फुंसी हो गए हैं तो उसमें इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, यह बहुत हेल्पफुल ऑइंटमेंट है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस t-bact ointment को कैसे लगाया जाता है। तो दोस्तों, इस t-bact ointment को संक्रमण वाली जगह पे लगाई जाती है, जहां पे घाव फोड़े फुंसी की समस्या होती है तो उसी जगह पे लगाई जाती है। और इस t-bact ointment को रोज़ाना सुबह और शाम को लगाई जाती है और इसको कम से कम 7 दिन तक कंटिन्यू लगाई जाती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस t-bact ointment के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, हम सभी को पता है दवा के फ़ायदे के साथ साथ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं।
तो उसे हम जान लेते हैं वो कौन कौन से होते हैं, जैसे कि खुजली होना, जलन महसूस होना और यूज वाली जगह पे दर्द महसूस होना। तो दोस्तों यही इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं। ये कोई डरने वाली साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, वे अपने आप 15 से 20 मिनट में ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों यही था आज का टॉपिक t-bact ointment के यूज के बारे में, जो कि मुख्य रूप से किसी प्रकार के संक्रमण से होने वाले घाव, फोड़े, फुंसी को ठीक करने के लिए इसका यूज किया जाता है। I hope दोस्तों तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों आप लोगों ने t-bact ointment के यूज के बारे में जाना, तो आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी? अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में किसी प्रकार के क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।